Guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SUBSCRIBE कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। आज हम पढ़ने वाले हैं Machine Input का पार्ट टू, ठीक है। पार्ट वन में हमने क्या डिस्कस किया था, कुछ बेसिक बातें क्लियर की थी और क्वेश्चन किस किस टाइप से बन सकते हैं ये सब हमने बताया था, ठीक है। असेंडिंग ऑर्डर में आ सकता है, डिसेंडिंग ऑर्डर में आ सकता है, वॉवेल, कॉन्सोनेंट, ऑड, इवन, ठीक है, लेटर की नंबर का एडिशन, प्लेस वैल्यू का, ठीक है, इनके हिसाब से आ सकता है। हम एक एक करके सारे कॉन्सेप्ट को डिस्कस करते चलेंगे, ठीक है। कल हमने क्या पढ़ा था, Machine Input का एक क्वेश्चन डिस्कस किया था, वो बिल्कुल छोटा सा क्वेश्चन था, उसमें सिर्फ आपको ये बताया गया था कि इस टाइप का क्वेश्चन आता है, ठीक है। आज हम क्या करेंगे, एक दूसरे पैटर्न का क्वेश्चन पढ़ेंगे, ठीक है, उसको हम सॉल्व करना सीखेंगे। एक एक पार्ट मैं बनाती जाऊंगी, ठीक है, उस पर हम क्या करेंगे, अलग अलग पैटर्न के क्वेश्चन सॉल्व करना सीखते जाएंगे, ठीक है। तो चलिए आज के पैटर्न की तरफ चलते हैं। Machine Input का आज का पहला क्वेश्चन ये रहा, ठीक है। क्या लिखा है, Kapil sixty eight, you thirty five, forty nine, seventeen, good smart. कल आप लोगों ने देखा था, कल हमने क्या किया था, सिर्फ वर्ड्स लिए हुए थे, ठीक है, लेटर से ही हमने सॉल्व किया था। आज क्या है, लेटर भी है और क्या है, नंबर भी है, ठीक है। इन दोनों के मिक्सचर से हम सॉल्व करना सीखेंगे, ठीक है। अब मैं यहाँ पे इनपुट पे देख सकती हूँ क्या लिखा हुआ है, Kapil sixty eight, you thirty five, forty nine, seventeen, good और स्मार्ट, ठीक है, ऐसा आपको दिया रहेगा, ठीक है। और ये हिंदी पे हो चाहे इंग्लिश पे हो, देता हमेशा इसी पैटर्न पे है, ठीक है, देगा हमेशा इसी पैटर्न पे, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इसको सॉल्व करते हुए चलते हैं। अब सबसे पहले स्टेप में मैं देख रही हूँ सबसे पहले क्या आ गया है, गुड, ठीक है। तो गुड कैसे आया, अब मेरा दिमाग चलेगा यहाँ पे कपिल लिखा हुआ है, ठीक है। पहले अगर मैं लेटर्स को ले लूँ तो कपिल, यू, गुड, उसके बाद स्मार्ट, ठीक है, ये दिया हुआ है। और नंबर्स पे क्या क्या दिए हुए हैं, नंबर हमारे पास दिए sixty eight, thirty five, forty nine और सेवेंटी। मैं देख सकती हूँ पहले स्टेप में सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, गुड, ठीक है। इनकी प्लेस वैल्यू अगर मैं देखूँ eleven, twenty five, seven, nineteen, ठीक है, ये मैंने आप लोग को याद करा रखा है। उसके बाद सबसे पहले सेवन आ गया, मतलब मुझे क्या समझ में आया, सबसे पहले क्या लिया इसने, गुड को लिया, सबसे छोटे वाले को सबसे पहले ले लिया, ठीक है। अब सेकंड स्टेप में अगर मैं देखूँ गुड के बाद सिक्सटी एट लिखा, मतलब इसने क्या लिया, पहले एक लेटर लिया, उसके बाद इसने एक नंबर ले लिया, ठीक है। लेटर सबसे छोटा ले रहा है और नंबर सबसे बड़ा ले रहा है ये, ठीक है। अब देखते हैं इसके आगे तीसरे स्टेप में इसने क्या किया है, पहले गुड आ गया, उसके बाद नंबर आ गया, उसके बाद क्या ले लिया इसने, गुड सिक्सटी एट, उसके बाद तीसरे में कपिल लिखा हुआ है, मतलब जी के बाद क्या आया, के आया, मतलब सेवन के बाद क्या आया, इलेवन आया, ठीक है। फिर चौथे स्टेप में क्या किया है, फोर्टी नाइन आया, के के बाद फोर्टी नाइन। अब मतलब मुझे क्या समझ में आ गया, सबसे पहले क्या किया इसने, सबसे पहले सबसे छोटा लेटर लिया, उसके बाद सबसे बड़ा नंबर, उसके बाद दूसरा सबसे छोटा लेटर, उसके बाद दूसरा सबसे बड़ा नंबर, ठीक है। इसने क्या किया है, लेटर तो चल रहे हैं हमारे जी के ऐसे, मतलब सेवन इलेवन, मतलब किसमें है, बढ़ते क्रम में, ठीक है। किसमें आ गया, असेंडिंग ऑर्डर में आ गया ये, ठीक है। ये किसमें आ गया, असेंडिंग लेटर किसमें चल रहे हैं, असेंडिंग ऑर्डर में। और नंबर कैसे चल रहे हैं, सिक्सटी एट के बाद फोर्टी नाइन आ रहा है, मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है। लेटर किसमें चल रहे हैं, डिसेंडिंग ऑर्डर में। अब क्या करेंगे हम, लेटर को लेंगे असेंडिंग में और नंबर को लेंगे डिसेंडिंग में। लेटर को लेंगे बढ़ते क्रम में, नंबर को लेंगे घटते क्रम में, ठीक है। और पहले लेटर आ रहा है, उसके बाद नंबर आ रहा है, ठीक है। लेटर आ रहा है बढ़ते क्रम में, नंबर आ रहा है घटते क्रम में, ठीक है। हमें ये करना है, ये है हमेशा असेंडिंग ऑर्डर, ये है डिसेंडिंग ऑर्डर, ठीक है। तो चलिए अब सॉल्व करते हैं हम। ये इतना समझ में आया क्या किया इसने, सबसे पहले इसको एक बार सॉल्व करके देखते हैं, ठीक है। कपिल सिक्स, सबसे पहला स्टेप इसने क्या लिखा, गुड सबसे छोटा था, और बाकी को क्या लिखा, कपिल एज इट इज़ लिख दिया, फिर सिक्सटी एट, फिर यू, फिर थर्टी फाइव, फिर फोर्टी नाइन, फिर सेवनटीन, ठीक है, उसके बाद स्मार्ट, ठीक है। ये पहला स्टेप इसने बना लिया, good Kapil sixty eight, you thirty five, forty nine, seventeen, smart, ठीक है। दूसरे स्टेप में अब इसने क्या किया, अब आप इनपुट पे देख सकते हैं, जी सबसे छोटा था, उसके बाद क्या आएगा, लेटर के बाद क्या आएगा, नंबर आएगा, नंबर सबसे बड़ा होना चाहिए, मतलब सिक्सटी एट। तो गुड ऐसे ही लिख दिया हमने, गुड पहले हमने अरेंज कर लिया था, तो गुड के बाद क्या आ गया, सिक्सटी एट, गुड के बाद क्या आ गया, सिक्सटी एट, ठीक है। और बाकी क्या आ जाएगा, एज इट इज़, ठीक है। तो क्या आ गया, कपिल आएगा, उसके बाद क्या आ जाएगा, यू आएगा, फिर बाकी thirty five, forty nine, seventeen, smart, ठीक है, ये आ गया। अब तीसरे स्टेप में क्या होगा, तीसरे स्टेप में क्या होगा, गुड और सिक्सटी एट तो अरेंज हो गया, ठीक है, गुड और सिक्सटी एट अरेंज हो गया। अब जी के बाद क्या आना चाहिए था, के आप इनपुट में देख सकते हैं, जी के बाद क्या है, सबसे जी सबसे छोटा, उससे थोड़ा बड़ा कौन है, के है, तो जी के बाद के आना चाहिए, तो जी है, फिर नंबर, लेटर, नंबर, फिर लेटर, और के ऑटो अरेंज है, मतलब ये क्या है, पहले से अरेंज हो चुका है, तो हमको इसको अरेंज करने की ज़रूरत है क्या, नहीं, क्यों, क्योंकि ये पहले से अरेंज है। हम क्या करेंगे, अब के के बाद क्या करेंगे, यू, पहले लेटर आ गया, फिर नंबर आ गया, फिर लेटर आ गया, अब किसकी चांस आई, नंबर की, ठीक है। अब किसकी टर्न है, नंबर की। ये असेंडिंग में चलता है, ये डिसेंडिंग में चलता है, ठीक है। तो सबसे बड़ा नंबर क्या आया था मेरा, सिक्सटी एट, उसके बाद क्या आ जाएगा मेरा, सिक्सटी एट के बाद क्या आ जाएगा, फोर्टी नाइन, ठीक है। तो हम क्या ले लेंगे, गुड सिक्सटी एट कपिल रहेगा, उसके बाद फोर्टी नाइन आ जाएगा, ठीक है। समझ में आ रहा है ये।
क्या करा हमने तीसरे स्टेप में, हम कैसे सॉल्व करेंगे, तीसरा स्टेप लिखा मैंने, उसके बाद क्या करेंगे, गुड, उसके बाद सिक्सटी एट, फिर कपिल, उसके बाद फोर्टी नाइन, उसके बाद फोर्टी नाइन लिख देंगे, ठीक है। अब क्या क्या बचा, गुड सिक्सटी एट कपिल जम गया, उस फोर्टी नाइन भी जम गया, बचा क्या, you thirty five seventeen smart, ठीक है, you thirty five seventeen smart. इतना बातें समझ में आई, तीसरा स्टेप भी जम गया। अब चौथे स्टेप के लिए हम क्या करेंगे, कहाँ कहाँ तक जम गया, गुड आ गया एक बार, एक बार सिक्सटी एट, ठीक है, लेटर आ गया सबसे छोटा, नंबर आ गया सबसे बड़ा। अब क्या करेंगे हम, गुड सिक्सटी एट जम चुका है, कपिल फोर्टी नाइन जम चुका है, ठीक है। अब क्या आना है इसके बाद, लेटर आना है, ठीक है, लेटर नंबर लेटर नंबर। अब लेटर आएगा तो ये गुड ऐसे ही लिखा रहेगा, सिक्सटी एट लिखा रहेगा क्योंकि ये जम चुका है, कपिल लिखा रहेगा और फोर्टी नाइन लिखा रहेगा, ठीक। अब क्या आएगा, लेटर आना है और कौन सा लेटर आएगा, पच्चीस छोटा है कि उन्नीस छोटा है, यू छोटा है कि स्मार्ट, वाई हो रहा है, इसमें कौन छोटा है, एस, तो क्या आ जाएगा, स्मार्ट, ठीक है। अब स्मार्ट भी आ गया तो बचा क्या, यू और थर्टी फाइव और सेवनटीन, ठीक है। यहाँ पे सेवनटीन लिखा हुआ था, यू थर्टी फाइव और सेवनटीन, यू लिखा, थर्टी फाइव लिखा, फिर क्या लिखा, सेवनटीन, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। अभी क्या करेंगे, ये दूसरा चौथा स्टेप बन गया। अब क्या करना है, लेटर लिखा हमने स्मार्ट, अब क्या करेंगे, नंबर लिखेंगे, ठीक है। तो पांचवा कैसे लिखेंगे हम, गुड जमा हुआ था, सिक्सटी एट जमा हुआ था, कपिल जमा हुआ था, फोर्टी नाइन जमा हुआ था और स्मार्ट जमा हुआ था, ठीक है। अब इन तीनों में से क्या आएगा, तो मैंने देखा letter number letter number letter, अब उसके बाद क्या आएगा, नंबर। तो बड़ा नंबर लेना है क्योंकि लेटर क्या है, घटते क्रम में है, डिसेंडिंग ऑर्डर में। स्मार्ट के बाद क्या आ जाएगा, थर्टी फाइव, स्मार्ट के बाद क्या आ जाएगा, थर्टी फाइव। अब थर्टी फाइव लिख लिया मैंने तो बचा क्या, यू और सेवनटीन। अब अगला स्टेप बनेगा क्या, नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा भाई, क्यों नहीं बनेगा, क्योंकि स्मार्ट और थर्टी फाइव मैंने जमा लिया। अब थर्टी फाइव के बाद letter number letter number letter number, अब अगला क्या आना है, लेटर, और ये लेटर क्या है, बिल्कुल दिया हुआ है। लेटर के बाद क्या है, नंबर, बिल्कुल दिया हुआ है, ठीक है। अगर ये सेवनटीन और यू रहता तब हमें क्या करना पड़ता, जमाना पड़ता, क्योंकि थर्टी फाइव के बाद सेवनटीन नहीं आना था, ठीक है। पर यहाँ पे लेटर दिया हुआ तो हमें इसको जमाने की ज़रूरत है क्या, नहीं, ठीक है। इतनी बातें आ गई समझ में, इतनी बातें आई समझ में। हमने स्टेप बना लिया, पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा, ठीक है। ये समझ में आ गया कि इनपुट कैसे चल रहा है, ठीक है। इतनी बातें समझ में कैसे चल रहा है। और एग्ज़ाम में जब भी हम देखेंगे, हमने स्टेप देखा एक दो तीन चार पाँच, हमने इनपुट देखा, उसके बाद स्टेप देखा, देखते ही दिमाग में क्लिक कर जाना चाहिए। सबसे पहले जी आया, उसके बाद सिक्सटी एट आया, उसके बाद के आया, उसके बाद फोर्टी नाइन आया। मतलब क्या कर रहा है, एक बार लेटर ले रहा है, एक बार नंबर, फिर लेटर, फिर नंबर। और लेटर कैसे ले रहा है, असेंडिंग ऑर्डर, बढ़ते क्रम में, ठीक है। नंबर कैसे ले रहा है, डिसेंडिंग ऑर्डर, घटते क्रम में, ठीक है। इतना दिमाग में क्लिक किया, तुरंत हम कहाँ चलेंगे फिर हमारे क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। तो अब चलते हैं, इतनी बातें आ गई समझ में, हमको इनपुट का पैटर्न समझ आ गया। अब हम चलते हैं अपने इनपुट के क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। तो क्वेश्चन ये रहा, क्या लिखा है, boy ask me sixty two ninety three thirty six fifteen him not, ठीक है, ये लिखा हुआ है, इसके नीचे इसके क्वेश्चंस दिए हुए हैं, ठीक है। तो इनपुट लिखा हुआ है, अब हमें क्या करना है, इसको सॉल्व करना है, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, मैं इसे शॉर्ट फॉर्म में लिख लेती हूँ। बी लिख लिया मैंने, फिर क्या लिखा, ए लिखा, बी से बॉय, ए से आस्क, एम ई मी, ठीक है। तो हम क्या लिख लेंगे, सिर्फ एम लिख लेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या लिखा मैंने, sixty two ninety three thirty six fifteen, फिर हिम का एच और नॉट का एन, ठीक है। अब जब मैं पहला स्टेप बनाऊंगी तो मैं क्या देखूंगी, सबसे पहले क्या लाना था मुझे, लेटर लाना था, वो भी सबसे छोटा लेटर कौन सा है, बी है, ए है, एम है और एच है और एन है, ठीक है। पांच लेटर दिए हैं और चार नंबर दिए हुए हैं, ठीक है। अब मैंने देखा सबसे छोटा letter B A M H N में से कौन सा है, ए, तो मैंने लिख लिया ए। बाकी क्या हो जाएंगे, एज इट इज़ लिखा जाएंगे, ठीक है, सेम टू सेम हम लिख लेंगे। ए हो चुका है हमारा, हमने क्या लिखा, B M sixty two ninety three thirty six fifteen H और एन, ठीक है, ये हमने लिख लिया। अब मैं चलती हूँ दूसरे स्टेप की तरफ। दूसरा स्टेप में ए के बाद क्या आना चाहिए था, लेटर लिख लिया, लेटर के बाद नंबर, नंबर सबसे बड़ा कौन सा है, सिक्सटी टू नाइन्टी थ्री और थर्टी सिक्स और पंद्रह, ठीक है। बैसठ तिरानवे छत्तीस पंद्रह में से सबसे बड़ा नंबर मुझे दिख रहा है नाइन्टी थ्री तिरानवे, ठीक है, तो मैंने इसे लिख लिया। अब बाकी क्या हो जाएंगे, एज इट इज़ लिखा जाएंगे, B M sixty two thirty six fifteen H N, ठीक है, ये लिखा गया। अब तीसरे स्टेप में हम क्या करेंगे, ए आ गया, नाइन्टी थ्री आ गया, ठीक है, लेटर आ गया, नंबर आ गया। अब फिर क्या आना चाहिए था, लेटर, और ए के बाद इससे थोड़ा बड़ा लेटर कौन सा है, ए सबसे छोटा है, और दूसरा सबसे छोटा कौन सा है, बी, तो बी तो लिखा हुआ है, मतलब ये क्या है, ऑटो अरेंज है, पहले से ये अरेंज हो चुका है। तो हम क्या करेंगे, बी को हमें अरेंज करने की ज़रूरत है क्या, नहीं, ठीक है। तो अब हम इसके आगे वाला अरेंज करेंगे। लेटर आ चुका है, नंबर आ चुका है, फिर लेटर आ चुका है, अब किसकी चांस है, नंबर की, ठीक है। तो तिरानवे के बाद इससे बड़ा कौन सा है, सिक्सटी टू, ठीक है, तो हम किसे लिख लेंगे, सिक्सटी टू। बॉय हो चुका है, सिक्सटी टू बचा है, ठीक है, सिक्सटी टू को हम लिख लिए। अब क्या क्या बचा, एम बचा, थर्टी सिक्स, फिफ्टीन, एच और एन, ठीक है, ये क्या है, बचे हैं। अब क्या करेंगे हम, चौथा स्टेप बनाएंगे अपना। चौथा स्टेप हमने बनाया, हमने क्या देखा, ए लिखा हुआ था, नाइन्टी थ्री लिखा हुआ था, बी लिखा हुआ है, सिक्सटी टू लिखा हुआ है, ठीक है। अब लेटर आ गया, नंबर आ गया, लेटर आ गया, नंबर आ गया। अब किसकी चांस है, लेटर की, और ए, ए से बड़ा बी, बी से बड़ा कौन है, एम, एच और एन बचे हैं, क्या बड़ा है, एच, तो हम क्या लिख लेंगे, एच, ठीक है, हमने क्या लिख लिया, एच। अब एच भी हो गया, तो अब बचा क्या, एम, थर्टी सिक्स, फिफ्टीन और एन, ये बचे, ठीक है। अब पांचवा स्टेप जब हम बनाएंगे, पांचवा स्टेप जब हम बनाएंगे तो हम क्या देखेंगे, एम आ चुका है, ठीक, इतना लिख लिया तो हम एम तक का अरेंज कर लेते हैं। ए नाइन्टी थ्री, B sixty two, H, sorry H तक का अरेंज हुआ था, एम तक का अरेंज नहीं हुआ था, ठीक है, ये मैंने बाय मिस्टेक बोल दिया, ठीक है। ए हो गया 93 हो गया, बी हो गया 62 हो गया, एच हो गया, ठीक है, एच तक अरेंज हो चुका है। अब एम थर्टी सिक्स फिफ्टीन एन, ठीक है, एच के बाद क्या आना चाहिए, एच के बाद आना चाहिए हमारा नंबर, ठीक है, लेटर आया नंबर आया, लेटर आया नंबर आया, लेटर आया, अब किसकी चांस आई, नंबर की, और 93 62, उसके बाद क्या आ जाना चाहिए, 36, ठीक है, तो 36 हमने लिख लिया, ठीक, क्या लिखा हमने, 36, 36 हमने लिख लिया। अब 36 के बाद क्या आ जाएगा, एज इट इज़ लिखा जाएगा, ठीक है, एच तक का लिखे हम, एक मिनट, एच तक का लिखे हम, एच तक का, उसके बाद क्या होगा, बी ए, ये 36 लिखा गया, बचा क्या एम फिफ्टीन एम, ठीक है, एम फिफ्टीन एन, ठीक है। अब अरेंज बनेगा क्या, छठवां स्टेप इसका बनेगा क्या, बिल्कुल नहीं, क्योंकि हमने कहाँ तक का 36 तक का तो मैंने अरेंज कर लिया, उसके बाद मैं देख रही हूँ 36 के नंबर है, इसके बाद क्या आना चाहिए, लेटर, और लेटर ए बी एच एम बिल्कुल आ गया। फिर क्या आना चाहिए लेटर के बाद नंबर, नंबर कौन सा बचा, फिफ्टीन, फिफ्टीन भी आ गया। अब लेटर कौन सा बचा, एन, तो ये तो अपने आप से जमा हुआ आ गया, ऑटो अरेंज हो गया, तो इसको हमें जमाने की ज़रूरत है क्या, बिल्कुल नहीं। क्यों, क्योंकि ये बिल्कुल जमा हुआ है, ठीक है। तो इस स्टेप हमारे ये सब बन गए, ठीक है, इतनी बातें आई समझ में। अब हम चलते हैं क्वेश्चन सॉल्व करने, ठीक है। क्वेश्चन मैंने यहाँ पे चार क्वेश्चन दिए हुए हैं आपको, हम इसको सॉल्व करना सीखते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन बोल रहा है how many steps are required. मैंने क्वेश्चन इंग्लिश पे ही रखा है, ठीक है, मैं इसे हिंदी पे बोल के आपको समझा दूंगी, ठीक है, क्योंकि ये जो था इनपुट जो था वो तो ऐसे ही रहेगा, हिंदी हो चाहे इंग्लिश हो, ठीक है। यहाँ पे स्पेस थोड़ी सी कम थी इसलिए मैंने क्या किया, क्वेश्चन को इंग्लिश पे ले लिया, ठीक है, और इतना मैं आपको हिंदी में बोल के इसका बता दूंगी। क्या बोल रहा है, how many steps are required for final arrangement, ठीक है, फाइनल अरेंजमेंट के लिए कितने स्टेप की ज़रूरत है, हमने देखा कितने स्टेप बने हमारे, एक दो तीन चार और पाँच, कितने स्टेप बने, पाँच। तो पहले का आंसर क्या आ गया, फाइव, ठीक है, पहले का आंसर क्या आया, फाइव। दूसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, find the last but one step of arrangement. क्या बोल रहा है कि लास्ट बट वन स्टेप। अब लास्ट बट वन स्टेप का मतलब क्या होता है, लास्ट बट वन स्टेप का होता है जो लास्ट वाला हमारा अरेंजमेंट है, स्टेप है, उसके जस्ट पहले वाला, ठीक है। लास्ट वाला जो अरेंजमेंट है उसके जस्ट पहले वाले को बोलते हैं हम लास्ट बट वन अरेंजमेंट, ठीक है। लास्ट कोई सा भी हो, मान लो सात स्टेप बनता तो लास्ट बट वन कौन सा हो जाता, छः। यहाँ पे कितने बने हैं, पाँच स्टेप, तो लास्ट बट वन कौन सा हो गया, चौथा, ठीक है। तो इसमें क्या पूछा है आपको, चौथा स्टेप पूछा है, तो ऑप्शन आपको पांच ऑप्शन दिए रहेंगे, ठीक है, पांच ऑप्शन दिए रहेंगे, उसमें से आपको चौथा वाला स्टेटमेंट, सॉरी चौथा वाला जो स्टेप रहेगा वो जिस भी ऑप्शन पे होगा वो हमारा क्या हो जाएगा, आंसर आ जाएगा, ठीक है। दूसरे का आंसर क्या आया, लास्ट बट वन स्टेप कौन सा है, चौथा स्टेप, ठीक है। लास्ट बट वन मतलब लास्ट वाले के जस्ट पहले वाला, ठीक है, तो कौन सा आ गया, चौथा स्टेप, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, which element will be six element from the left in second step. क्या पूछ रहा है कि इनमें से ऐसा कौन सा एलिमेंट है जो क्या है लेफ्ट साइड से, किस साइड से पूछा है? लेफ्ट साइड से। लेफ्ट साइड से कितने नंबर पे है? सिक्स नंबर पे है। अब कौन से स्टेप का बोल रहा है? तो दूसरे स्टेप का, ठीक है। दूसरा स्टेप ये रहा, इसके लेफ्ट साइड से बोला है छठवां स्टेप, मतलब एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। छठवां स्टेप कौन सा है? थर्टी सिक्स, ठीक है। छठवां स्टेप कौन सा है? थर्टी सिक्स। समझ में आया इतना? तीसरा का आंसर क्या आ जाएगा? थर्टी सिक्स, ठीक है। अब चौथा क्या पूछ रहा है? What will be the difference of, अब इसमें डिफरेंस पूछ लिया तो डिफरेंस पूछा है तो किसका किसका पूछा है? Fourth element from the left, ठीक है। दोनों का अंतर पूछा है, किन दोनों का अंतर पूछा है? जो चौथा एलिमेंट है कहाँ से? लेफ्ट साइड से, किसमें? थर्ड एलिमेंट में। थर्ड एलिमेंट में लेफ्ट साइड से एक दो तीन चौथा, सिक्सटी टू, ठीक है। थर्ड एलिमेंट में क्या बोला है? सिक्सटी टू। थर्ड एलिमेंट में लेफ्ट साइड से चौथा नंबर पे क्या है? सिक्सटी टू। उसका डिफरेंस किसके साथ पूछा है? डिफरेंस मतलब अंतर, ठीक है। क्या पूछा है? अंतर पूछा है। चौथा एलिमेंट लेफ्ट साइड से बाएं तरफ से तीसरे स्टेप में, और चौथा एलिमेंट, चौथा ही एलिमेंट पूछा है किसमें? राइट साइड से, किसमें? पांचवें स्टेप में, मतलब पांचवा स्टेप ये रहा, इसके राइट साइड से चौथा, राइट मतलब ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा और ये चौथा, मतलब थर्टी सिक्स। क्या पूछा है? सिक्सटी टू और थर्टी सिक्स का डिफरेंस पूछा है, तो क्या आ जाएगा इसका आंसर? बारह में से छः गया तो छः, छः में से चार गया तो दो, आंसर क्या आ जाएगा? ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। इतना समझ में आया। यही रहता है Machine Input में, ठीक है। आपको एक इनपुट दे दिया गया, उसके बाद उसके स्टेप दे दिए गए, आपने उस स्टेप से पहचान लिया कि क्या पैटर्न चल रहा है। फिर हमने, हम गए अपने क्वेश्चन की इनपुट की तरफ, हमने अपने स्टेप बना लिए शॉर्टकट में जल्दी से, ठीक है। उसके बाद क्या रहा, हम क्वेश्चन को देख के डायरेक्ट आंसर करते गए, ठीक है। इतनी बातें आ गई समझ में। आज का session हम यहीं पे एंड अप करते हैं, ठीक है। कल मैं एक नया पैटर्न लेके आऊँगी। आज आपने एक लेटर और नंबर वाला नया पैटर्न सीख लिया, ठीक है। कल मैं और एक नया पैटर्न लेके आऊँगी, उससे हम सॉल्व करना सीखेंगे, ठीक है। एक एक करके एक एक पैटर्न को लेते हुए चलेंगे और क्वेश्चन को सॉल्व करना सीख लेंगे, ठीक है। बहुत ही आसानी से आप देख सकते हैं कितनी जल्दी हमने इसको सॉल्व कर लिया, ठीक है। अगर आप लोग के लिए ये वीडियो हेल्पफुल है तो प्लीज़ इसे मैक्सिमम शेयर कीजिएगा, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा जो लोगों को जोड़ने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। अगर आपको ये session पसंद आ रहा है तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। तो चलिए session को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.